नमस्कार दोस्तों हमारे चानल में आपका स्वागत है हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें आखिर में घंटे को दबाना मत भूले हनुमान जैनती 2018 कूलन 30 साल बाद बना शानी का ये अनुखा योग करें इन सिथ मंत्रों का जाप नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है चायत्र माह की पोर्णिमा को ही हनुमान जी का जन्म होने के कारण इसे दिन श्री हनुमान जयनती मनाते हैं वहीं महवीर हनुमान को महाकाल श्रीव का ग्यारव अरुद्रावतार माना गया है नई दिली 31 मार्श को भक्ति के पर्याय और श्री राम दूर तथा संकटों को पल्भर में दूर करने वाले श्रो हनुमान जी की जयनती है माना जाता है कि श्री हनुमान ही मातंग्रिशी के शिर्शिव थे सोर्य देव और नारद जी से भी इन होने कई गोड़ विद्याई सीखी चैत्र मा की पोणिमा को ही हनुमान जी का जन्म होने के कारण इसे दिन श्री हनुमान जयनती मनाते हैं वहीं महावीर हनुमान को महाकाल श्रीव का 11 अरुद्रावतार माना गया है इस साल हनुमान जयन्ती के दिन उत्तरा प्वालगुनी नक्षत्र का प्रभाव रहेगा जिसके स्वामी सुने नारायन है 18 मार्च से हिंदु नगवर्ष का आरंग हुआ है जिसके राजा सुरे और मंत्री उनके पुत्रुषन है 2018 में शनिवार की दिन हनुमान जयन्ती आने से इसके प्रभाव में प्रिथी हुई है वर्तमान समय में शनिधन राशी में और मंगलवार मकर राशी में वास कर रहे हैं हनुमान जयन्ती के शुबवसर पर शनिमंगल का ये योगती स्वर्ष उपरांत बना है इस योग में के गए उपाय शीग्र अपना प्रभाव दिखाते हैं और जाता को अक्षय पुन्य प्राप्त होते हैं। इस योग में के गए उपना प्रभाव दिखाते हैं। 44 को होने के कारण पूर्णिमा 31 को ही मनाई जाएगी और उसे दिन पूरी रात्री और पूरा दिन श्री हनुमान जयनती मनाई जाती हैं। 31 की रात्री को पूजा का विशेञ फल हैं। आपके क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर पताए रन्यवाद